हेलो व्यूअर्स, स्वागत है आप लोग का मेरे इस नए वीडियो में। जैसा कि आप लोग को हर बार की तरह थंबनेल देख के पता चल ही गया होगा कि आज का वीडियो का टॉपिक किस पे है। जी हाँ दोस्तों, मैं आप लोग को आज Transmission Mode या Data Flow के बारे में बताने वाला हूँ। अगर आप लोग किसी भी यूनिवर्सिटी से बीसीए कर रहे हो, btech कर रहे हो, mca कर रहे हो या किसी भी गवर्नमेंट एग्जामिनेशन का प्रिपरेशन कर रहे हो, तो ये क्वेश्चन हमेशा ही ऑब्जेक्टिव में या सब्जेक्टिव में आता ही आता है कि Transmission Mode क्या होता है या Data Flow क्या होता है। दो डिवाइस के बीच में डेटा को ट्रांसफ़र करने की मोड को हम लोग Transmission Mode करते हैं, डेटा ट्रांसफ़र करने के का मोड को। ये तीन टाइप्स का मेनली होता है, Simplex, Half Duplex और Full Duplex. तो चलिए हम लोग देखते हैं Simplex क्या होता है। Simplex में क्या होता है, डेटा एक ही डायरेक्शन में ट्रांसफ़र होती है। जी हाँ, जैसे हम लोग यूनी डायरेक्शनल भी कहते हैं। हाँ, सेंडर से रिसीवर की ओर डेटा को ट्रांसफ़र किया जाता है, रिसीवर कुछ बैक से रिस्पॉन्स सेंडर को नहीं दे सकता है इसमें, जो इसकी डिमेरिट है। तो चलिए हम लोग डेफिनेशन देखते हैं। In simplex mode the communication is unidirectional, मतलब एक ही डायरेक्शन में डेटा को ट्रांसफ़र किया जा सकता है सेंडर से रिसीवर की ओर। Means the data travel only in one direction, that is from a sender to a receiver. फिर मैंने पहले भी कहा था, the receiver can not response back to the sender. Receiver जो होता है सेंडर को कुछ बैक में रिस्पॉन्स नहीं दे सकता है इस Simplex में कि मुझे डेटा मिला कि नहीं मिला, कि डेटा लैप्स कर गया या डेटा कुछ करप्ट हो चुकी है। इसका सबसे अच्छा एग्जांपल कीबोर्ड और ट्रेडिशनल मॉनिटर होता है। जी हाँ, Simplex डिवाइस का कीबोर्ड क्या होता है, बस इनपुट दे सकता है, और मॉनिटर क्या होता है, बस आउटपुट को रिसीव कर सकता है, बैक से कुछ रिस्पॉन्स नहीं दे सक दे पाता है Simplex में। ये तो Simplex का डेफिनेशन हो गया। हम लोग Half Duplex में चलते हैं दोस्तों। Half Duplex क्या होता है, Half Duplex में डेटा ट्रांसफ़र दोनों साइड से होता है। जी हाँ, ट्रांसमिट भी कर सकता है और रिसीव भी कर सकता है, बट सेम टाइम में नहीं। जी हाँ, सेम टाइम में डेटा को ट्रांसफ़र या रिसीव नहीं किया जा सकता। एक टाइम में या तो ट्रांसफ़र होगा या तो रिसीव होगा। डेफिनेशन हम लोग देखते हैं। In half duplex mode each station can both transmit and receive, मतलब कि कोई भी स्टेशन डेटा को ट्रांसफ़र भी कर सकता है, रिसीव भी कर सकता है, but not at the same time, same time में नहीं। When one is sending the other device only receive, मतलब कि अगर एक सेंड करता है तो दूसरा ओनली रिसीव करेगा, या दूसरा सेंड करता है तो पहला ओनली रिसीव करेगा। एक साथ डेटा का ट्रांसफ़र नहीं किया जा सकता, मतलब कि एक साथ दोनों सेंडर या रिसीवर डेटा को साथ में ट्रांसफ़र नहीं कर सकते डेटा को। जी हाँ, इसका सबसे अच्छा एग्जांपल है वॉकी टॉकी या सिटीजन बैंड का जो रेडियो आता था। वॉकी टॉकीज में आप लोग पुलिस लोग क्या करते हैं, जब जब तक ओवर एंड आउट नहीं बोलते हैं तब तक कोई दूसरा बंदा उससे रिप्लाई नहीं करता है। जी हाँ, पुलिस लोग वॉकी टॉकीज का यूज़ करते हैं, आर्मी लोग इसका यूज़ करते हैं। एक टाइम में एक ही आदमी वॉकी टॉकीज में वॉकी टॉकीज में बोल सकता है। अगर दोनों साथ में ही बोलेंगे वॉकी टॉकीज़ में तो क्या होता है, डेटा लैप्स कर जाएगा या आवाज़ करप्ट हो जाएगा या अच्छी से आवाज़ सुनाई नहीं देगी। जी हाँ, ये तो हो गया Half Duplex. Full Duplex में क्या होता है दोस्तों, इन Full Duplex इसे हम लोग डुप्लेक्स भी कहते हैं, डेटा ट्रांसफ़र भी होती है, रिसीव भी होती है, सेम टाइम में हम लोग डेटा को ट्रांसफ़र और रिसीव कर सकते हैं। जी हाँ, आप देख सकते हो in full duplex mode also called duplex both station can transmit and receive data simultaneously. हाँ, साथ में डेटा को हम लोग ट्रांसफ़र और रिसीव कर सकते हैं, सेम टाइम में हम लोग डेटा को ट्रांसफ़र और रिसीव भी कर सकते हैं। इसका सबसे एग्जाम अच्छा एग्जांपल मॉडर्न में हम लोग जो मोबाइल फ़ोन यूज़ करते हैं या टेलीफोन यूज़ करते हैं, सबसे अच्छा एग्जांपल है। हम लोग बात करते करते अपना बात दूसरे को बता भी सकते हैं और सेम टाइम में उसकी बात को सुन भी सकते हैं। ये सबसे ज़्यादा यूज़ होने वाला अभी मेथड है। जी हाँ, जैसे हम लोग Full Duplex भी करते हैं, Full Duplex करते हैं और डुप्लेक्स भी करते हैं। इस स्लाइड को मैं थोड़ा सा छोटा कर देता हूँ, आप लोग यहाँ से राइट भी कर सकते हो। यहाँ पे Simplex क्या होता है, Half Duplex क्या होता है, Full Duplex क्या होता है, मैं फिर से रिपीट कर, कर देता हूँ। Simplex क्या होता है, यूनिडायरेक्शनल होती है, एक ही डायरेक्शन में डेटा को ट्रांसफ़र करते हैं Simplex में। जी हाँ, Half Duplex में क्या होता है, डेटा ट्रांसफ़र भी हो सकता है, रिसीव भी हो सकता है, बट सेम टाइम में नहीं। जी हाँ, Full Duplex में क्या होता है, ट्रांसफ़र रिसीव भी कर सकते हैं, सेम टाइम में हम लोग ट्रांसफ़र रिसीव भी कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, अगर आप लोग को कोई भी क्वेश्चंस पूछना है या कोई भी डाउट हो, आप लोग मुझे मेल कर सकते हो, व्हाट्सएप कर सकते हो या कमेंट सेक्शन में जाके क्वेश्चन भी पूछ सकते हो। आशा करता हूँ ये आप लोग को ये छोटी सी वीडियो पसंद आई होगी। जल्द ही मिलता हूँ एक न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।